सो हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। I am back with new game play video. और गाइस आज की जो वीडियो है इसके अंदर यार हम लोग जो ना एक चीज़ करने वाले हैं, वो भी अपने बीजीएमआई के अंदर। अब गाइस देख सकते हो यहाँ से जो ना मेरा मैच स्टार्ट हो चुका है, बट आगे देख सकते हो यहाँ पर जो ना मुझे wingman देखने को मिल जाता है। बट यहाँ पर जो ना मुझे एक चीज़ देखने को मिलती है कि जैसे ही जो ना तीन सेकंड बाकी रह जाते हैं और जो ना एकदम जो हमारा जो wingman है वो गायब हो जाता है। अब गाइस ये तो मैंने देख लिया कि चलो ठीक है गायब हो जाता है, बट हमें जो ना ये wingman स्पाउन आइलैंड के अंदर देखने को मिलता है। तो मैंने यहाँ से सोचा कि देख सकते हो अभी इस टाइम में जो ना दो सेकंड तीन सेकंड बाकी रह गए थे, तो मैंने सोचा भाई यहाँ पर जो ना एक बार और आके देखें कि यार यहाँ पर जो ना हम अगर जैसे हमारा मैच स्टार्ट होने वाला होता है तो हमें wingman देखने को मिल जाता है, बट जैसे अगर हम लोग जो ना मैच स्टार्ट होने के बाद हमारे सामने ही wingman गायब हो जाता है, बट अगर हम लोग जो ना दोबारा से स्पॉन आइलैंड पर जाएँ और वहाँ पर जाने के बाद हम देखें कि भाई हमें जो है ना wingman मिलेगा या नहीं मिलेगा। अब यहाँ से जो है ना हम लोग लैंड कर लेते हैं और यहाँ पर मुझे जो है ना नीचे की तरफ में एक ग्लाइडर देखने को मिल जाता है। बट अभी जो है ना हम इरेंगल के मैप के अंदर ही थे, तो यहाँ पर एक ग्लाइडर देखने को मिलता है। मैं सोचता हूँ यार इसे मैं ही चलाऊंगा, बट मेरा जो टीममेट होता है वो मुझसे कहता है कि मैं चलाना चाहता हूँ, इसे ड्राइव करना चाहता हूँ। तो मैं कहता हूँ चलो ठीक है भाई तुम चला लो और जो है ना देखते हैं तुम्हारी ड्राइविंग कैसी है। तो वो मुझसे कहता है कि भाई मेरी ड्राइविंग जो है ना सबसे खतरनाक है और देखो मैं कैसे उड़ा के जो है ना तुम्हें आसानी से ले जाऊँगा। बट अभी जो है ना मैं यहाँ से देखता हूँ ना तो इस ग्लाइडर का जो है ना पेट्रोल भी बहुत ज़्यादा कम था, तो हम लोग जो है ना बीच में कहीं भी उतर सकते थे। तो ये बंदा जो है ना मुझसे कहता है कि चलो ठीक है भाई मैं तुम्हें जो है ना बोट तक ही लेके चले जाता हूँ। अब जैसे ही जो है ना ये नीचे की तरफ लेके जा रहा होता है, इसे ग्लाइडर जो है ना बिल्कुल भी नहीं संभलता है। और ये जो है ना मुझे लग रहा है भाई ये जो है ना बोट के अंदर ना ठोक दे, और ये तो भाई नहीं ठोका। चलो ठीक है यहाँ से जो ना हम थोड़ा सा बाहर की तरफ आ जाते हैं, बट जो ना हम लोग जो ना बोट लेके यहाँ तक तो आ ही जाते हैं। चलो ठीक है, अगर ये ग्लाइडर ठोक देता ना तो हम लोग नॉक भी हो सकते थे। तो ये मुझसे कहता है कि तुम यहीं पर ही उतर जाओ, मैं बोट जो है ना साइड में लगा कर आ जाता हूँ। तो जैसे ये साइड में लगाता है तो भाई इनने मुझे यहाँ क्यों उतारा, मुझे ये समझ में नहीं आया। सीरियसली कह रहा हूँ बहुत बेकार टीममेट लग रहा है मुझे इस टाइम में ये। और जो है ना बाकी जो है ना फिर हम लोग यहाँ तक पहुँच जाते हैं। और भाई मुझे यहाँ पर से ये चीज़ देखनी थी कि मुझे यहाँ पर देखने को मिलेगा नहीं मिलेगा wingman. तो गाइस यहाँ देख सकते हो मेरे जितने भी टीममेट है सारे के सारे लूटने के लिए चले गए हैं। और बाकी मैं यहाँ पर अगर देखने के लिए आता हूँ wingman, तो गाइस देख सकते हो जो हमें आखिरी में देखने को मिला था wingman, जो हमें सिर्फ दो या तीन सेकेंड पहले जो देखने को मिलता है, मतलब गायब हो जाता है। तो बस वो गायब ही हो जाता है, बस दो तीन सेकेंड पहले ही हम लोग जो है ना यूज़ कर सकते हैं wingman को, यानी कि गेट इन कर सकते हैं। बाकी देख सकते हो मैं स्पाउन आइलैंड पर भी आया तो यहाँ पर जो है ना मुझे कोई wingman देखने को नहीं मिला। तो यहाँ पर मुझे कुछ चीज़ दिखाई दे रही है, एक बार ट्राई करके देखते हैं शायद यहाँ पर कुछ हो। भाई ये घास फूस है यार, यहाँ पर तो कुछ भी नहीं देखने को मिला है। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पर जो है ना मैंने फुल तरीके से भाई मेहनत करके यहाँ पर स्पाउन आइलैंड पर आए और बाकी यहाँ पर आने के बाद देख सकते हो मुझे यहाँ पर wingman देखने को नहीं मिला। तो गाइस यहाँ पर wingman का एच भी मुझे नहीं यार, एच तो हैगा। चलो ठीक है, यहाँ पर हमें wingman तो देखने को नहीं मिला। बाकी थोड़ी बहुत यार लूट वूट कर लेते हैं। तो देख सकते हो यार मेरी जो पीछे वाले जितनी भी सारी बिल्डिंग वगैरह थी जो भी स्पाउन आइलैंड के अंदर हमें देखने को मिलती हैं, सारी के सारी मेरे टीममेट ने लूट लिया यार। मतलब दो टीममेट तो लानी ही नहीं चाहिए यार, मतलब दो टीममेट लाओगे तो सिंपल में ऐसा कुछ होगा कि तुम्हें कुछ भी गन देखने को नहीं मिलने वाली है। तो यहाँ से मुझे कुछ वेस्ट वगैरह देखने को मिले। भाई इतनी सारी एमओ का मैं क्या करूँगा, अगर एक गन भी मिल जाती ना तो भी एमओ काम करने वाली थी। बट यहाँ पर जो है ना मुझे कोई गन वगैरह देखने को मिली, इतनी सारी एमओ यार, सीरियसली मेरा दिल चाह रहा है इन सबको एमओ को उठा लूँ। बाकी यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा केव के अंदर आने के बाद जो है ना मुझे यहाँ पर एक गन देखने को मिली, वो भी वी एस एस। अब जैसे ही मैं आगे की तरफ जाता हूँ ना, यहाँ पर मेरे एक टीममेट जो है ना मार्क कर देता है एक गन, और जैसे ही मैं आगे की तरफ जाके देखता हूँ कि भाई कौन सी गन है, शायद एम फोर वन सिक्स हो, तो यहाँ पर मुझे पी पी नाइनटीन देखने को मिल जाती है। और गाइस सीरियसली कह रहा हूँ, इस टाइम में जो ना इन सब ने पूरा का पूरा लूट लिया। अगर मुझे एक नेट मिल चुका है, मैं सोच रहा हूँ इनको जो है ना नेट से मार दूंगा, बट अगर जो है ना इन बंदों के पास अच्छी किट वगैरह हुई तो भाई सीरियसली कह रहा हूँ मैं नेट मार दूंगा। तो यहाँ पर जो है ना मुझे कुछ गन वगैरह तो देखने को नहीं मिलती, और साथ ही साथ एमओ तो मेरे पास भरपूर मिल जाती है। तो मैंने एमओ जो ना एमओ लूट ली थी। और बाकी देख सकते हो मेरे पास जो ना ना तो कोई बैंडेज है और ना तो कोई पेन किलर और ना तो कोई एनर्जी ड्रिंक। सो अब मेरे पास जो ना सबसे अच्छी चीज़ यहाँ पर एक चीज़ मुझे देखने को मिली, यहाँ पर जो है ना ये जो टीममेट था ना, मतलब जो दोनों टीममेट थे मेरे, तो ये जो है ना मतलब मेरे जो दोनों फ्रेंड थे, तो ये दोनों साथ में जो है ना एक ही बोट पर बैठ जाते हैं और हम तीनों एक साथ एक बोट पर बैठे होते हैं। सो गाइस अगर इन तीनों में से अगर एक बंदे ने भी अगर बैंडेज लगा लिया ना, सीरियसली मैं नीड मार दूंगा। तो एक बार जो है मैं ट्राई करके देखता हूँ यार, अगर मैं इनके ऊपर नीड मारने की कोशिश करता हूँ, ये लोग कुछ करेंगे नहीं करेंगे। तो यहाँ पर जो है ना मैं नीड एक बार जो है ना ट्राई करता हूँ। तो देख सकते हो इस बंदे को जो है ना कुछ हेल्थ वगैरह तो यार इन सब की जो है ना कम होने वाली स्टार्ट हो चुके हैं। तो एक बार जो है ना इनके ऊपर नेड मारने की कोशिश करता हूँ, देखता हूँ डरेंगे नहीं डरेंगे। तो भाई ये लोग तो बिल्कुल भी नहीं डर रहे हैं, बस ये दो सेकंड बाकी रह गए तो मैंने कैंसिल कर दिया है। अब यहाँ देख सकते हो थोड़ा सा आगे आने के बाद जो है ना एक बंदा जो है ना यहाँ पर से बैंडेज लगाना स्टार्ट कर देता है। और सीरियसली अब मेरे को जो है ना बहुत ज़्यादा गुस्सा आ चुका था और मेरे पास जो है ना सिर्फ एक ही नेट था और मैं जो है ना इस नेट को पूरा का पूरा ख़त्म कर देता हूँ। और गाइस देख सकते हो यहाँ से जो है ना हमारी पूरी की पूरी टीम के ऊपर नेट लग चुका है और यहाँ से जो है ना इन तीनों को जो है ना मैंने नॉक कर दिया। सॉरी दो ही तो हैं यहाँ पर, तीसरा तो मैं ही हूँ। तो आप लोग मुझे बताओ कि यार ये वाला सीन आप लोगों को कैसा लगा। बाकी जो है ना मुझे यहाँ पर इन लोगों ने कुछ भी लूट नहीं दी, मैंने इनसे कहा भाई मुझे कुछ गन वगैरह तो दे दो, इन लोगों ने कुछ भी लूट नहीं दी। तो यहाँ से जो है ना इन दोनों ने जो है ना अपना जो है गेम तो कट कर दिया है। तो बाकी आप लोगों को ये गेम कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। सो गाइस wingman की बात करी जाए तो भाई wingman जो है ना हमें सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ में देखने को मिल सकता है, यानी कि मैच स्टार्ट होता है तो शुरू शुरू में देखने को मिलेगा। बाकी दो तीन सेकंड बाद जो मतलब आखिरी जो दो तीन सेकंड बचते हैं उसके अंदर हमें देखने को नहीं मिलेगा। और आखिरी में स्पाउन आइलैंड पर भी आया तो जब भी मुझे जो है ना कोई wingman देखने को नहीं मिला। बाकी आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताना। ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना और गाइस इंस्टाग्राम पे ही फॉलो कर लेना। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो में, गुड बाय।